Assalam-O-Alikum to all viewers. आज की इस वीडियो में हम storage devices के बारे में पढ़ेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखेंगे कि कौन सी डिवाइसेस को हम storage devices कह सकते हैं और फिर चंद एक storage devices के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। Storage devices ऐसी डिवाइसेस जिनके अंदर हम डाटा स्टोर कर सकते हैं, उन डिवाइसेस को हम storage devices कहते हैं। और कौन कौन सी storage devices हैं? Hard disk, SSD, CD या DVD, USB, memory card and cloud storage. ये तमाम डिवाइसेस storage devices हैं जिनके अंदर हम अपना डाटा स्टोर कर सकते हैं। डाटा मुख्तलिफ किस्म का हो सकता है। डाटा ऑडियो फॉर्म में भी हो सकता है, वीडियो फॉर्म में भी हो सकता है, टेक्स्ट या इमेज फॉर्म में भी हो सकता है। तो डाटा को आमतौर पर चार क्लासेस में डिवाइड किया गया है। डाटा चार किस्म का हो सकता है: audio, video, text and image. तमाम किस्म के डाटा को स्टोर करने के लिए हमें storage devices की ज़रूरत होती है। और storage devices में हम डाटा क्यों स्टोर करते हैं? ताकि फ्यूचर में हम उस डाटा को इस्तेमाल कर सकें। Storage devices, devices which are used for storing data is called storage devices. Hard disk, SSD, CD, DVD, USB, memory card and cloud storage are the storage devices. Hard disk. Hard disk computer के अंदर एक परमानेंट स्टोरेज डिवाइस है। हमारा जितना भी डाटा होता है वो hard disk के अंदर ही स्टोर होता है। इवन कि हमारे computer को ऑन करने के लिए जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो भी hard disk के अंदर ही मौजूद होता है। और अगर हम अपने computer से hard disk को निकाल दें तो हमारा computer ऑन भी नहीं होगा, क्योंकि computer को ऑन करने के लिए सॉफ्टवेयर की ज़रूरत होती है और हमारे computer को ऑन करने के लिए जो सॉफ्टवेयर ज़रूरत होता है वो hard disk के अंदर ही स्टोर होता है। तो अगर हम hard disk को निकाल दें तो हमारा computer ऑन भी नहीं होगा और हम अपने computer पर कोई भी काम फिर नहीं कर सकते। तो hard disk एक परमानेंट स्टोरेज डिवाइस है। hard disk को मैकेनिकल स्टोरेज डिवाइस कहते हैं। इसे मैकेनिकल स्टोरेज डिवाइस इस वजह से कहते हैं क्योंकि अगर हम hard disk को ओपन करें तो इसके अंदर कुछ प्लेटर्स होते हैं और वो प्लेटर्स जो होते हैं वो रोटेट करते हैं, हरकत करते हैं और उन प्लेटर्स के ऊपर से डाटा रीड करने के लिए मुख्तलिफ हेड वगैरह मौजूद होते हैं। तो इस तरह से hard disk के अंदर जो प्लेट्स हैं वहां से डाटा को रीड भी किया जा सकता है और राइट भी किया जा सकता है। चूंकि वो प्लेट रोटेट हो रही होती है, हरकत कर रही होती है, तो इस वजह से hard disk को हम मैकेनिकल स्टोरेज डिवाइस कहते हैं। hard disk के अंदर जो प्लेट होती है उसके ऊपर मैग्नेटिक मटेरियल से उसे कोट किया जाता है, यानी उसके ऊपर मैग्नेटिक मटेरियल की एक तह होती है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि hard disk अपने अंदर डाटा को स्टोर करने के लिए मैग्नेटिक टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करती है। hard disk मुख्तलिफ साइजेस में अवेलेबल है, 300, 500, इवन के 1 TB और 2 TB या इससे भी बड़ी साइजेस में भी hard disk अब अवेलेबल है। याद रहे कि hard disk के साइज से मुराद फिजिकल साइज इसका इतना ही होता है, लेकिन इसके अंदर जो डाटा स्टोर करने की कैपेसिटी है वो बढ़ जाती है। तो hard disk के अंदर जो डाटा स्टोर करने की कैपेसिटी है वो बड़े साइज में भी अवेलेबल है और स्मॉल साइजेस में भी अवेलेबल है। Hard disk. A hard disk drive is an electromechanical data storage device using one or more rapidly rotating platters coated with magnetic materials. Hard disk electromechanical storage device है और मैकेनिकल इसे क्यों कहा गया है? क्योंकि इसके अंदर जो प्लेट्स होती हैं वो मूव करती हैं और वो प्लेट्स जो होती हैं वो मैग्नेटिक मटेरियल से कोट की गई होती हैं। It used magnetic storage to store and retrieve digital data. Hard disk magnetic storage technology को इस्तेमाल करती है डाटा स्टोर करने के लिए भी और रिट्रीव करने के लिए भी। रिट्रीव का मतलब होता है रीड करना। तो hard disk के अंदर डाटा स्टोर या रिट्रीव करने के लिए जो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होती है वो मैग्नेटिक टेक्नोलॉजी है। Available in different sizes. Hard disk मुख्तलिफ साइजेस में अवेलेबल है। SSD यानी कि सॉलिड स्टेट ड्राइव, ये भी एक स्टोरेज डिवाइस है, ये भी एक परमानेंट स्टोरेज डिवाइस है और इसका काम भी hard disk की जैसा ही है, यानी कि डाटा को परमानेंट स्टोर करने के लिए ही हम SSD को इस्तेमाल करते हैं। hard disk जो है वो एक मैकेनिकल डिवाइस है, उसके मुकाबले में जो SSD है ये एक इंटीग्रेटेड सर्किट डिवाइस है, यानी इसके अंदर कोई मूविंग पार्ट नहीं होता, कोई मैकेनिकल टेक्नोलॉजी इसमें नहीं इस्तेमाल की गई। इसमें डाटा को स्टोर या रीड करने के लिए इंटीग्रेटेड सर्किट्स को ही इस्तेमाल किया गया है। और SSD की जो लाइफ होती है वो भी hard disk के मुकाबले में ज़्यादा होती है। तो हम कह सकते हैं कि SSD hard disk के मुकाबले में एक बहुत ही रिलायबल अल्टरनेटिव है। जैसा मैंने आपको बताया था कि hard disk जो है वो मैग्नेटिक टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करती है, लेकिन उसके मुकाबले में SSD जो है, जो सॉलिड स्टेट ड्राइव है, ये फ्लैश मेमोरी को इस्तेमाल करती है और फ्लैश मेमोरी जो है वो इंटीग्रेटेड सर्किट यानी IC वगैरह से मिलाकर बनाई जाती है। और SSD भी डिफरेंट साइज में अवेलेबल है। ये भी आमतौर पर 60 GB की भी हो सकती है, 128 GB की भी, 250 GB की, इस तरह से ये मुख्तलिफ साइजेस में अवेलेबल है। अब मैंने आपको बताया तो है कि SSD जो है ये hard disk का अल्टरनेटिव है और SSD की hard disk के मुकाबले में स्पीड भी बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन इसका डिसएडवांटेज या नुकसान एक ये है कि hard disk के मुकाबले में SSD एक कॉस्टली डिवाइस है, यानी कि SSD एक महंगी डिवाइस है और hard disk जो है वो एक सस्ती या चीप डिवाइस है।
SSD. A solid state drive is a solid state storage device that uses integrated circuit assemblies to store data persistently. Used in the place of hard disk because of its much greater speed. It used flash memory for storing and retrieving data, available in different sizes. CD and DVD. CD stand for compact disc and DVD stand for digital video disc या इसे डिजिटल वर्सटाइल डिस्क भी कहते हैं। ये एक प्लास्टिक की डिस्क होती है जिसके अंदर हम डाटा को स्टोर कर सकते हैं। और मैंने आपको बताया है कि hard disk के अंदर मैग्नेटिक टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई है, SSD के अंदर फ्लैश मेमोरी इस्तेमाल की गई है और CD या DVD के अंदर ऑप्टिकल मेमोरी इस्तेमाल की जाती है। ऑप्टिकल मेमोरी लेज़र बीम यानी कि होता है जिसकी मदद से हम इसमें डाटा को स्टोर भी कर सकते हैं और रिट्रीव भी कर सकते हैं। इसमें लेज़र बीम को इस्तेमाल किया जाता है डाटा को रीड करने के लिए भी और राइट करने के लिए भी। CD या DVD जो होती है ये प्लास्टिक मटेरियल की बनी हुई होती है और ये भी डिफरेंट साइजेस में अवेलेबल है। CD में आमतौर पर हम 700 MB तक डाटा स्टोर कर सकते हैं और DVD जो है वो आमतौर पर 4.7 यानी 4.7 GB का डाटा DVD में स्टोर कर सकते हैं। लेकिन आजकल इससे बड़े साइज में भी DVD available हैं। CD and DVD, compact disc and digital video disc are molded plastic disc containing digital data that is scanned by a laser beam. It used optical memory for storing and retrieving data, available in different sizes. Flash memory. आमतौर पर जो छोटी USB होती है इसे फ्लैश मेमोरी या flash drive भी कहते हैं। इसके अंदर भी हम डाटा को स्टोर कर सकते हैं और स्टोर की हुई डाटा को रीड भी कर सकते हैं। USB flash drive जो होती है ये साइज में बहुत छोटी होती है और आमतौर पर CD या DVD के मुकाबले में आजकल इसको ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। जब से USB का इस्तेमाल आम हुआ है, CD या DVD की जो पॉपुलैरिटी थी वो कम हो गई है। आजकल बहुत ही कम लोग CD या DVD इस्तेमाल करते हैं क्योंकि CD या DVD के मुकाबले में आजकल एक छोटी USB flash drive को इस्तेमाल किया जाता है। चूँकि ये साइज़ में छोटी होती है और बड़ी आसानी से हम इसे पॉकेट में डालकर कैरी कर सकते हैं। और CD या DVD में एक नुकसान ये होता है कि उसमें जब हम एक दफ़ा डाटा को कॉपी कर लेते हैं तो उसमें से सिर्फ हम फिर रीड कर सकते हैं, दोबारा से उस कॉपी किए गए डाटा को हम डिलीट नहीं कर सकते। जबकि उसके मुकाबले में USB flash drive में हम जितनी बार मर्जी डाटा को कॉपी करें और वहाँ से फिर डिलीट करके नया डाटा भी कॉपी पेस्ट कर सकते हैं।
तो इस तरह से CD या dvd के मुकाबले में USB flash drive जो है वो एक ज़्यादा बेटर चॉइस है और इसी वजह से आजकल ये ज़्यादा इस्तेमाल हो रही है। मज़ीद ये कि CD या dvd जो होती है वो कुछ अरसे के बाद स्क्रैच हो जाती है, वो ख़राब हो जाती है, जबकि उसके मुकाबले में USB flash drive के ख़राब होने के चांसेस थोड़े कम होते हैं। जैसा कि इसके नाम से जाहिर है, USB flash drive भी फ्लैश मेमोरी टेक्नोलॉजी को ही इस्तेमाल करती है। मैंने आपको बताया hard disk में hard disk कौन सी मेमोरी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करती है, मैग्नेटिक मेमोरी टेक्नोलॉजी, जबकि SSD flash memory technology को इस्तेमाल करती है। CD या dvd जो है वो ऑप्टिकल मेमोरी को, और USB जो है इसके नाम में ही आ गया फ्लैश मेमोरी, तो USB जो है ये एक फ्लैश मेमोरी है। USB भी मार्केट में डिफरेंट साइजेस में अवेलेबल है। इसमें भी डिफरेंट साइजेस में 4 GB की हो सकती है, 8 GB की, 16 GB, 32, इसके अलावा 64 और 128 GB तक की USB आजकल मार्केट में अवेलेबल है। Flash memory. A flash drive is a data storage device that includes flash memory with an integrated USB interface. It is typically removable, rewritable and much smaller than an optical disk. It used flash memory for storing and retrieving data, available in different sizes. Removable का मतलब ये होता है कि इसको हम computer के साथ बड़ी आसानी से अटैच कर सकते हैं और फिर रिमूव यानी कि उतार भी सकते हैं। रीराइटेबल यानी एक बार इसमें डाटा आपने कॉपी कर दिया है तो वो डाटा आप डिलीट करके नए सिरे से इसमें नया डाटा भी कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। और इसका इंटरफेस जो होता है यानी इसका आगे जो हब होता है वो USB type होता है, जिसको हम computer की USB port के साथ अटैच करते हैं। मेमोरी कार्ड। मेमोरी कार्ड से तकरीबन आप लोग सभी वाकिफ़ होंगे। मेमोरी कार्ड भी फ्लैश मेमोरी टेक्नोलॉजी को ही इस्तेमाल करता है और आम तौर पर मेमोरी कार्ड को हम कैमराज के साथ और मोबाइल फ़ोन्स के साथ इस्तेमाल करते हैं। मोबाइल या कैमराज में अपने डाटा को स्टोर करने के लिए हम मेमोरी कार्ड को इस्तेमाल करते हैं और मेमोरी कार्ड भी डिफरेंट साइजेस में अवेलेबल है, जिसमें 2 GB, 4 GB, 8, 16 और इवन के 32 या 64 GB तक के आजकल मेमोरी कार्ड मार्केट में अवेलेबल है। Memory card, a small flat flash drive used especially in digital cameras and mobile phones, available in different sizes, और ये भी डिफरेंट साइजेस में अवेलेबल है। Cloud storage. Cloud storage कोई डिवाइस नहीं है, बल्कि हमारा जो डाटा इंटरनेट पर स्टोर होता है उसे हम कह सकते हैं वो cloud storage. आजकल बहुत सारी इंटरनेट पर ऐसी वेबसाइट्स हैं जो हमें कुछ स्टोरेज या स्पेस ऑफर करती हैं, जिसमें हम अपना डाटा ऑनलाइन स्टोर कर सकते हैं।
Cloud storage में स्टोर करने का ये फ़ायदा होता है कि अगर हमने मोबाइल की मदद से अपना डाटा cloud storage में सेव किया है तो फिर हम उसी डाटा को लैपटॉप या अपने computer पर आसानी से एक्सेस कर सकते हैं। मज़ीद इसका फ़ायदा ये है कि अगर हमने एक जगह पर घर बैठकर अपने computer से अपना डाटा cloud storage में सेव किया है तो हम चाहे दुनिया के किसी भी कोने में चले जाएं, जहां पर जस्ट हमें इंटरनेट एक्सेस होना चाहिए, वहां पर इंटरनेट की मदद से हम अपने cloud storage से डाटा को हासिल कर सकते हैं। तो हमारा इंटरनेट पर जो डाटा मौजूद होता है उसे हम कह सकते हैं वो cloud storage में सेव है। और अगेन मैं बता दूं कि cloud storage कोई डिवाइस नहीं बल्कि हमारा जो इंटरनेट पर डाटा होता है उसे cloud storage कहते हैं। आजकल बहुत सारी इंटरनेट पर ऐसी वेबसाइट्स हैं जो cloud storage स्पेस ऑफर करती हैं। मैं यहाँ पर cloud storage जो प्रोवाइड करने वाली सर्विसेज हैं उनमें से दो के नाम बता देता हूँ। एक माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से है वन ड्राइव। वन ड्राइव माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से एक cloud storage है जहां पर हम अपना डाटा इंटरनेट पर स्टोर कर सकते हैं। और दूसरी गूगल की तरफ से एक ऑफर की गई है जिसे हम गूगल ड्राइव कहते हैं। और आमतौर पर एंड्रॉयड मोबाइल में आपने एक देखा होगा गूगल ड्राइव का ऑप्शन होता है, तो उस गूगल ड्राइव के अंदर हम डाटा स्टोर करें तो वो डाटा हमारा इंटरनेट पर सेव होता है। और याद रहे कि उस डाटा को सिर्फ हम ही एक्सेस कर सकते हैं, कोई दूसरा उस डाटा को एक्सेस नहीं कर सकता। Cloud storage, a cloud storage computing model that stores data on the internet through a cloud computing providers who manages and operates data storage as a service. अब ज़रा हम अपने टॉपिक को सम अप कर लेते हैं। हमने आज की इस वीडियो में storage devices के बारे में पढ़ा और मैं अगेन बता देता हूँ कि ऐसी डिवाइसेस जिनमें हम अपना डाटा स्टोर कर सकते हैं उन्हें storage devices कहते हैं। और storage devices में hard disk, SSD, CD या DVD, USB flash memory, memory card और cloud storage के बारे में पढ़ा। और याद रहे कि मैंने ये भी बताया है कि डाटा जो है वो चार किस्म का हो सकता है। वो डाटा की चार किस्में कौन कौन सी हैं? Audio, video, text and image. तो डाटा की इन चार टाइप्स के बारे में भी आपको पता होना चाहिए।